So, Hello Creators, Welcome back to another tech video So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे Animated Background create कर सकते हो और guys, जब आप अपनी वीडियो में स्क्रीन रिकॉर्डिंग के पीछे इस Animated Background को यूज करोगे तब आपकी वीडियो की Editing एकदम प्रो लेवल की लगेगी So, अगर आप जानना चाते हैं कि इस Animated Background को कैसे Create करना है तो इस वीडियो को पूरे End तक देखते रहिएगा And guys, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे छोटी सी Request करना चाता हूँ अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीस इस वीडियो को एक लाइक जरू कर देना And guys, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना And notification bell को भी on कर लेना So, let's get started अब guys, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हम अपनी काइन मास्टर के application में आ गया हूँ यहाँ पर हमें सबसे पहले एक black color का background ले लेना है इस background को लेने के बाद आपको यहाँ से layer में जाके Media में जाके एक और background ले लेना है यहाँ से आपको इसा भी background ले सकते हो background को लेने के बाद आपको इसके color को green कर देना है अब guys, इस background को आपको थोड़ा बड़ा कर लेना है कुछ इस तरह से and guys, फिर आपको यहाँ से नीच याँ के cropping वाले option में आ जाना है cropping में आने के बाद आपको इसके कुछ इस तरह से crop कर लेना है और फिर इसे आपको यहां से उक्के पे click कर देना है अब guys इसे आपको rotate करना है कुछ इस तरह से and guys इसे आपको विर्कुल यहां पे बीच ओ बीच लाके इसके size को increase कर देना है कुछ इस तरह से फिर guys आपको यहां से 3 dot पे click करना है and guys फिर से आपको यहाँ पे same process करनी है इसे उठाके आगे ले जाना है और याद रहे आपको इन सब के बीच का gap एकदम same ही रखना है और यही same process आपको लगातार करते रहना है जब तक कि आपकी पूरी screen फुल फिल नहीं हो जाती इतना करने के बाद आपको यहाँ पे click करना है and guys यहाँ से आपको capture and save पे click कर देना है जिससे कि आपका screenshot आपकी gallery में save हो जाएगा इसके बाद guys आपको यह सारी layer जो हैं इन सब को delete कर देना है इसके बाद guys आपको media पे जाके उस screenshot को यहाँ पे add कर लेना है इसे head करने के बाद आपको इसके size को 10 seconds तक increase कर देना है and guys फिर आपको यहाँ से pen and zoom वाले option पे click करना है और इसकी starting position को आपको left side में नीचे की तरफ zoom करना है कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखके इसे ढंग से fit कर लेना है इसके बाद guys आपको यहाँ से end position पे click करना है और इसे right side में उपर की तरफ इसे zoom करना है कुछ इस तरह से इसमें भी आपको यहाँ पे देखके इसे ठीक से fit कर लेना है और फिर आपको यहाँ से okay पे click कर देना है अब guys यहाँ से आपको layer में जाके अपनी screen recording वाली video को add कर लेना है so यहाँ पे मैंने example के लिए एक screen recording add कर ली है and guys अब हमें यहाँ पे एक mobile की png भी add कर लेनी है so यहाँ पे मैंने png add कर ली है अब हमें इसे ढंग से screen में fit कर देना है और अगर आपको यह png पसंद आती है तो इसकी link भी मैं आपको description में दे दूँगा वहाँ से जाके आप इसे असानी से download कर पाओगे so इसे add करने के बाद आपको इसकी layer को पूरे end तक stretch कर देना है so guys अब हमारा animated background पूरी तरह से create हो चुका है जैसा कि आप यह पर देख सकते हैं कि इस तरह से background में animate हो रहा है अब guys problem बस यह है कि यह जो हमारा background है यह सिफ 10 seconds का है और सीधी सी बात है कि हमारी जो screen recording होगी वो 10 seconds से जादा की होगी so ऐसी situation में अगर आप इस background को increase करोगे तो आपका यह जो background में animation हो रहा है यह काफी ज़्यादा slow हो जाएगा तो इसका solution बस यह है कि आपको यह से 3 dot पे click करके इसकी duplicate layer को यहाँ पे add कर लेना है इसे add करने के बाद आपको इसे ok पे click करना है और इस पे click करके आपको यहाँ से आगे ले आना है और फिर आपको यहीं पे इसे छोड़ देना है जिससे कि यह पहले वाले background के आगे add हो जाएगा और फिर आपको यहाँ से mobile की png को भी increase कर लेना है so कुछ इस तरह से आप animated background को create कर सकते हो और उसे अपनी वीडियो में use कर सकते हो so guys I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी and guys यह वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा and guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो please यह वीडियो को एक like जरूर कर देना and ऐसा ही genuine content देखने के लिए हमारे चैनल को भी subscribe कर लेना और notification bell को भी on कर लेना so guys मैं मिलता हूँ आपसे एसी next वीडियो में जब तक लिए टाटा and bye bye